है एलो दोस्तों आज की वीडियो में आप देखने वाले वेरेबल असाइंबेंट करने से पहले यहाप पर थोड़े रूल जो आपको देखने होंगे जो सबसे प्राइबल रूल जै वह है वेरेबल नेम बिंग वितल लेटर अब कभी भी कोई भी वेरेबल नेम प्रोवाइ से स्टार्ट होना चीया ठीक है और एंडर स्कोर अब अंदर स्कोर से स्टार्ट कर सकती है जैसे मैंने आप ऐसे दे दिया तो यह फिर भी valid है तो यह valid variable assignment है हम लोग variable assignment को identifiers करके भी बुलाते हैं तो अब भी से मैं identifiers करके बुलाओंगा जैसे कि मैंने आपर a equals to 20 दिया तो जो हमारा identifier है वो है a और जो हमारा value है वो है 20 तो मैं आपर a identifier लिखता हूँ तो मुझे output मिलेगा 20 ठीक है जो हमारा next tool है वो है other characters can be letters numbers आप जैसे आपने कोई भी letter से start किया उसके बाद आप कोई भी digit डाल सकते हो ठीक है अभी जैसे कि मैंने आपर a 2 डाल दिया और मैं इसे तो आप यह भी valid identifiers है आप ऐसे भी कर सकते हो जैसे मैंने और एक बार ऐसे यह भी valid है अब मैं जब इसे call करूँगा तो मुझे जो output है वो आएगा 20 ठीक है तो आपको यहापर दो चीज जयाद रखना है कि कभी भी आपका identifier character से start होना चाहिए या फिर underscore से जब आपका character start हो गया उसके बाद अपना digit रमेश यहापर मैं रमेश लिखा अब मैंने इसको यहापर पोवाइड किया 10 अब मैंने यहापर R को small किया और A को capital किया अब मैं इसे 10 पोवाइड करता हो तो यह यह दोनों अलग identifier है मतलब यह अलग है और यह भी अलग है मैं एक अच्छे यहापर मैंने 20 कर दिया अब जब मैं रमेश को यहापर call करूँगा नीचे तो मुझे 20 आएगा तो आपने यहापर देखा बस यहापर आपका capital समझो आपने यहापर H capital किया दूसरे वाले इसमें तो यह तीनों identifiers अलग होएंगे तो जो हमरा identifier वो होता है case sensitive होता है अब जैसे मैंने आपर A को capital किया B को small किया और मैंने यहापर दिया इसको number 30 और next मैंने A को small किया B को bhi small रखा और मैंने यहापर इसको किया 70 अब मैंने capital A B को call किया तो आप यहापर देख सकते हैं यहापर मुझे 30 आया तो आपको यह चीज ध्यान रखना होगा अभी जो दूसरा रूल है वो है इस और सम्सक्राइब की वर्ट यहां पर पाइफन के थोड़े बिल्ट इन की वर्ट जो आप उसे यूज नहीं कर सकते हो जैसे कि यहां पर एक इस करके बिल्ट इन है अपने आपर देखा यहां पर है कलर चेंज हुआ मतलब यह पाइफन का बिल्ट इन है आप इसे कुछ प्रोवाइड तो कर सकते हो पर यह आगया कि आगया कि आपको ट्रबल करेगा तो आपको इसे बिल्कुल भी आपने देखा हैं आपर एरर आया है तो आप इसे जो भी पाइफन के की वर्ट है आप उ होनसे पाइफन के कीवर्ट बिल्ट-िन कीवर्ट तो यहां पर आप दिर टाइप कर सकते हों और अभरनत-स right पर आप यह सकते हों यहां पर आपको कि अध्तिशा बटाय जाएगा तो यहां पर अपको इन में से ब्ल्ट-In चूज करना है है जो भी विल्टेन की एससे कॉपी कर ले न जो आंज इसके मिडल मेंको कर दो तो आंशो इस एस पर धे kृत्विक विल्टेन के वोय हां पर और सब यहां पर float id यह सब built-in है आप इसे use करोगे तो इसका color change हो जाएगा तो आप यहां पर देख सकते हैं आप पर color change हो रहा है तो यह सब python के built-in keywords है अब यहां लोग चेक करते हैं कि इसमें total कितने built-in keywords है सब आपको याद करने की ज़वत नहीं है कि यहां पर total 154 built-in keywords है तो आपको इसका ध्यान देना है अभी तो हम लोग एक अग्जांपल प्रफॉर्म करते है जैसे मैंने यहां पर लिखा नंबर नंबर और यहां पर मैंने 10 प्रोवाइड किया तो मैं यहां पर प्रिंट करता हूं नंबर को तो जो हमारा output आएगा वह आएगा 10 तो आपने देखा कि कैसे हम लोग एक चीज बताना चाहूंगा आपको एक एक आर्टिकल में जाना है यह पाइथन का एक दौक्यमेंट आपको एक एक आर्टिकल में प्रोफेट में आकर इसे सर्च कीजिए और इसके बारे में एक बार रीड़ कीजिए तो आपका नौलेज बढ़ेगा और अच्छा होगा अभी जो हमारा नेक्स्ट इसमें हम लोग जाने वाले नेक्स्ट इ है binary to hexadecimal हम लोग इन सब चीजों के बारे में बात करने वाले क्योंकि मैं आपको ऐसे नहीं कराऊंगा कि आपको बेसिक बताऊंगा फिर आगे वाले इसमें पूरा लेंद में बताऊंगा नहीं अभी हम लोग जैसे लाइन में जा रहे हैं वैसे जाएंगे अभी हम लोग न हुआ है